सबसे पहले उस वीडियो के बारे में आपका क्या रियाक्शन है, क्या हुआ था पूरा बताईए पहली बात है जो सोशल मीडिया में दिखाया जाता है उसमें कोई सच नहीं होता क्योंकि सोशल मीडिया में लोग अपनी तरफ से जो दिखाना चाहें वो दिखाते हैं सचाई है जो भी विडियो वाइरल हुए उसमें सबसे बड़ी सचाई है कि अगर आप एंटी इंडिया स्लोगन्स लगाएंगे और अगर आप यह बोलेंगे कि हिंदोस्तान मुर्दाबाद करेंगे तो फिर कश्मीर के बारे में बात करेंगे तो फिर बंदा किसी तरीके से करेंगे तो फिर हसके चला जाएगा तो सिर्फ यह कारण था कि वहाँ पर दो या तीन पाकिसानी लोग थे जो एंटी इंडिया चीज़े बोल रहे थे तो अगर आप गालिया देंगे या देश के बारे में कुछ उल्टा बोलेंगे अगर परसनली भी गालिया देंगे तो आप क्या एक्सपेक्ट करते हैं कि हसके चला जाओं या कुछ ना बोलके चलाओं उस तरीके के तो मैं गखती हूँ कि नहीं सब क्या भी एंगे ऐसे लोगों को आप क्या मुझा लेगी मैं इतना ही कहना चाहूंगा कि जब आप स्पोर्ट देखने आए जब आप मैश देखने आए तो आप अपनी टीम को सपॉर्ट करिए ठीके बहाँ पर कुछ पुछ पुलिटिकल करने की जरूरत ने की जरूरत और हिंदुस्तान के पारे में गलत बोलने के दुरूथ निया अप अपने देश को सपोर्ट करिए वहाँ पर हिंदुस्तानी क्राउड भी था वह अपने प्लेयर्स को सपोर्ट करा तो इसमें क्या खरावी अब मैश देखने आया ना यहाँ पर को पुलिटिकल तो कुछ भी इंडिया पाकिसान खिले तो दोनों ही देश के क्राउड को में यह कहना चाहूंगा कि आप अपने देश को सपोर्ट करिए किसी भी खिलाडी को या किसी भी व्यक्ति को ना उसके देश के बारे में कुछ गलत बोलिए ना किश्मीर के बारे में कुछ बोलिए इसा आब पहल जा कि अगर वहां पर इंडियन कराउड था, वो अगर फिसी को भी सपोर्ट तरहा दये गिशी के भी नारे लगा रहा था, तो मेरी तरफ से नहीं लगा रा तो मैंने तो उन लोगों को लियाद कि जन लोगों ने मेरी तरफ या हिंदुस्तान मुर्दाबाद के नारे ल झालाज़ झालाज़